हेलो एवरीवन, अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी Reasoning का next topic which is LetterSeries। इससे पहले हमने नंबर सीरीज़ किया था, ये उसी का सेकंड है, मतलब सीरीज़ की ही अलग-अलग तरह के टाइप्स हैं। सो LetterSeries में हम कुछ ऐसे पैटर्न्स देखेंगे जो लेटर्स को, यानी कि आपके जो English के अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए से लेकर जेड तक, उसके कुछ पैटर्न्स आपको मिलेंगे, उनको आपको पहचानना है और नेक्स्ट या जो भी फिल इन द ब्लैंक्स होगा या नेक्स्ट जो भी सीरीज़ का ऑर्डर पूछा जाएगा उसका आपको जवाब देना है। तो इसके क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने से पहले आपको एक बेसिक सी चीज़ पता होनी चाहिए। जैसे आपको ये पता है कि ए से लेकर जेड तक 26 लेटर्स होते हैं हमारे पास, 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं। तो ये अल्फ़ाबेट्स जो हैं इनको अगर मैं ऑर्डर में देखूं, ए बी सी डी इसी ऑर्डर में देखूं, तो इनकी आपको रैंक पता होनी चाहिए। रैंक मीन्स पोजीशन, कि ए जो है वो फर्स्ट है, बी जो है वो सेकंड नंबर पे आता है, सी थर्ड पे, इस तरह से डी ई एफ सब का जेड तक लेकर जेड जो है ट्वेंटी सिक्स्थ अल्फ़ाबेट है। इसी तरह रिवर्स ऑर्डर में भी आपको थोड़ा पता होना चाहिए। रिवर्स ऑर्डर मीन्स जेड से अगर मैं स्टार्ट करूं तो अगर जेड की पोजीशन देखें तो वो वन है, फिर वाई टू एक्स थ्री इस तरह से उल्टा, और ए हुआ यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स्थ लेटर। तो ये दोनों चीज़ अगर आपको पता है, और मेनली एक थोड़ा सा इजी हो जाएगा, आपको ये बताती हूँ कि ये जो एम और एन है ना, इनकी पोजीशन आपको याद रखनी है, जिससे आप काफ़ी जल्दी अपनी क्वेश्चंस को कर सकते हो, अपने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, क्योंकि एम और एन की पोजीशन एकदम मिड है, बीच की पोजीशन है। तो अगर आपको कुछ लास्ट के लेटर्स का के साथ कुछ दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल एस के साथ या आर के साथ आपको कुछ दिया है, तो आप एम और एन की अगर आपको पोजीशन पता होगी तो आप बहुत जल्दी आर तक पहुंच पाओगे। मान लो आपको सारी पोजीशंस नहीं भी याद, तो भी एम और एन की अगर आप याद कर लो, सेंटर वाली याद कर लो, तो आपको सारी पोजीशन पोजीशंस में पहुंचना काफ़ी आसान हो जाएगा। ठीक है, तो इतना करने के बाद अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो किस किस टाइप के जो है सीरीज़ या पैटर्न्स आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले टाइप का पैटर्न है आपका वन LetterSeries। बहुत ही ईजी है, ध्यान से समझना है बस। वन LetterSeries में आपको एक एक लेटर दिया जाएगा, उसका कुछ पैटर्न चल रहा होगा, आपको पहचानना है और जो मिसिंग नंबर है, मिसिंग लेटर है, उसको फिल करना है। सो, यहाँ देखो, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में ये है ए, फिर सी, फिर ई, फिर जी एंड डैश, फिर के। तो ए के बाद आता है बी, बी मिस किया इन्होंने, फिर सी लिखा, फिर डी आता है, डी मिस किया, ई लिखा, ई के बाद एफ मिस किया, जी लिखा। तो अब एच आना चाहिए, एच मिस कर दो पर, क्योंकि एक एक मिस करना है ना। तो ए बी मिस किया, सी डी मिस किया, ई एफ मिस किया, जी एच मिस किया, अब आएगा आई, तो यहाँ पे आएगा आपका आई। इसी तरह चेक कर लेते हैं आगे भी, जे मिस किया, आया के, तो आई जो है यानी कि ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। ठीक है, तो हमें पैटर्न, ये बहुत बेसिक सा था, हमने पैटर्न पहचाना, एक एक जो है मिस कर करके पैटर्न बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, A B D G डैश पी। अब ये कौन सा पैटर्न है, इसको पहचानने के लिए आपको क्या करना है, आपको देखना है कितनी कितनी पोजीशंस आगे बढ़ रहा है। तो जैसे ए के बाद बी, ये तो डायरेक्ट आ गया, यानी इसमें तो कुछ भी नहीं हुआ, ज़ीरो प्लस हुआ एक तरह से, ठीक है। बी के बाद डी, तो यहाँ पे बी सी मिस हुआ है, तो एक तरह से इन्होंने प्लस वन कर दिया है ना, एक आगे पहुँच गए लोग। उसके बाद या ऐसे समझ लो ज़ीरो और वन से आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसको ऐसे समझ लो, यहाँ पे प्लस वन यानी नेक्स्ट लिख दिया, यहाँ पे प्लस टू यानी बी सी और डी, डी लिखा, दो पोजीशंस आगे कर दिया। फिर डी के बाद डी ई एफ दो मिस किया और फिर जी लिखा, यानी इसमें तीन पोजीशंस आगे गए हैं हम लोग, ठीक है। फिर जी में कितनी पोजीशंस, देखो पैटर्न दिख गया मुझे, यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, अब कितना जाएगा प्लस फोर कर दो, तो जी के बाद आप फोर्थ पोजीशन देखो कौन सी है, जी एच आई जे के, तो के आपका यहाँ पे सही जवाब है, which is option number A, ठीक है। आप प्लस फोर करो के, अब के के बाद पी आता है कि नहीं वो भी चेक कर लेते हैं। अब जब ये फोर प्लस करके आया तो फाइव प्लस करके पी आएगा, के में फाइव प्लस करो, A B C D E F G H I J K तक रीड करो, के, फिर L M N O P, देखो यहाँ से one two three four fifth position है, ये फिफ्थ पोजीशन है ना, तो ये आपका पी यानी ये सीरीज बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three which is B E H K N. अब इसमें क्या चल रहा है वो आपको पहचानना है। तो सबसे पहले देखते हैं बी के बाद ई कैसे आया, बी सी और डी को मिस किया इन्होंने, ई के बाद एच कैसे आया, ई एफ और जी को मिस किया, एच आई और जे को मिस किया, के एल एम को मिस किया, एन। तो दो लेटर्स बीच में से हटा दो या प्लस थ्री प्लस थ्री मान लो, कैसे भी समझ, जैसे समझ आए वैसे समझ सकते हो। तो बी में प्लस थ्री किया, ई में plus three, plus three, plus three, N में भी प्लस थ्री कर दो, आपको आंसर मिल जाएगा। तो एन, एन के बाद कितना आता है, प्लस थ्री करेंगे तो आप ए बी सी डी अगर वैसे डायरेक्टली नहीं पता है तो आप प्लीज़ ए बी सी डी को पढ़कर देखना अच्छे से एंड तक। तो N O P Q, L M N O P Q होता है, तो प्लस थ्री करेंगे तो क्यू पे पहुंचेंगे, तो क्यू पार्ट है आपका सी आंसर, सी पार्ट, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं, next question is question number four which is B D G I L N dash. इसमें क्या हो रहा है भाई, इसमें देखो अगेन पैटर्न देखते हैं, बी में क्या हुआ, प्लस टू किया, डी आ गया, देखो बी सी मिस करके डी पे आ गए, डी के बाद डी ई एफ मिस किया, जी पे आ गए, E F G H I J miss किया, नहीं, एच आई तो लिख ही दिया, एच मिस किया, आई आ गया। फिर आई के बाद A B C D E, यहाँ पे भी मैं मिसिंग ही लिख देती हूँ, ये सी जो है मिस हुआ है। तो B C D E F G H I J K L M N. अब यहाँ पे देखो मुझे एक पैटर्न समझ आ रहा है कि यहाँ पे एक लेटर मिस किया, यहाँ दो, फिर एक लेटर मिस किया, फिर दो, फिर एक मिस किया। अब कितना मिस करना है, दो लेटर। एन के बाद दो लेटर मिस कर दो, एन ओ पी मिस कर दो, क्यू आंसर है आपका, ठीक है। तो क्यू आपका ये वाला पार्ट है, डी पार्ट, राइट। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, इसी तरह के आते हैं। वन, अ, मतलब सिंगल जो, अ, सीरीज़ है, सिंगल LetterSeries काफ़ी ईजी होती है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका B C E G K dash. तो इसमें क्या हो रहा है देखते हैं। देखो बी ये है आपका सेकेंड लेटर, बी के बाद सी कुछ भी मिस नहीं हुआ, सी जो है थर्ड लेटर है, लेटर की पोजीशन देख सकते हो या आप डायरेक्ट वो देख सकते हो कितनी गैप लिए है। सी के बाद डी एक गैप लिया, यहाँ पे एक भी गैप नहीं है। ई एफ जी फिर एफ का गैप लिया, जी एच आई जे तीन का गैप हो गया, के आ गया। अब इसमें तो देखो कोई पैटर्न नहीं बना क्योंकि यहाँ पे बी और सी में कोई गैप नहीं था, सी और ई में एक का गैप, फिर ई और एफ, ई और जी में एक एफ का गैप और जी और के में तीन का गैप। तो यहाँ तो पैटर्न समझना मुश्किल है, आप कुछ और सोचते हैं। अब नेक्स्ट तरीके से कैसा सोचा जाएगा, इसको तो पहले रिमूव कर देते हैं। गैप से तो आंसर आ नहीं रहा, ठीक है, अभी तक जो है गैप से बन रहे थे। अब हम इनकी पोजीशंस लिख लेते हैं एक बार, क्योंकि पोजीशंस का ही काफ़ी खेल होता है। आप सेकंड जो नज़रिया अपना अपनाओगे वो है इनकी पोजीशंस। तो बी जो है वो सेकंड पोजीशन होती है, सी जो है वो थर्ड, फिर डी छोड़ के ई जो है आपकी फिफ्थ पोजीशन है, उसके बाद ई एफ ये सेवेंथ पोजीशन हो गई, जी एच आई छोड़ दो के, यानी सेवन के बाद एट नाइन छोड़ दो टेन इलेवेंथ पोजीशन हो गई है, राइट। अब, अब देखो हो क्या रहा है, तो मैं अब इनको लेटर्स को नहीं देख रही हूँ, मैं पोजीशंस को देख रही हूँ। तो पोजीशन है two three five seven eleven और ये सारे के सारे मुझे प्राइम नंबर्स दिख रहे हैं। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी क्लिक होगा कि क्या पैटर्न चल रहा है। तो मुझे यहाँ पे पता चल गया है भाई ये प्राइम नंबर है, जो पोजीशंस है ना ये प्राइम नंबर्स हैं। तो two three five seven eleven, क्योंकि और तो कोई ऑर्डर ही नहीं है इसमें, और कोई पैटर्न ही नहीं बन रहा है। तो नेक्स्ट जो इलेवन के बाद प्राइम नंबर आएगा वो आता है थर्टीन, राइट। आपको प्राइम नंबर्स पता होने चाहिए। तो प्राइम नंबर थर्टीन, थर्टीन की पोजीशन क्या होगी, के के बाद अब एक छोड़ के दूसरा लेटर अपनाओ, B C D E F G H I J K L छोड़ दो एम, तो M is your correct answer which is option number A, right.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number six A E I O अब यार ये तो बचपन से हम लोग रट रहे हैं ए ई आई ओ यू पाँच जो है वॉवल्स होते हैं। तो वॉल्स जो हैं आपके एक मिसिंग है यहाँ पे तो ऑब्वियसली यू होगा तो इसमें कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। ये सी पार्ट आपका सही जवाब है ए ई आई ओ यू ये वॉल्स को कंप्लीट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है A D I P and dash अब इसमें क्या हो रहा है देखो, पहले तो वही गैप देखेंगे। सबसे पहले आपको गैप देखना है तो ए से लेके डी पर कैसे आया होगा? ए प्लस थ्री हुआ होगा। प्लस थ्री कह लो या चौथी पोजीशन है राइट डी के बाद D E F G H चार प्लस फोर हुआ है। आई के बाद अब क्या हुआ है? A B C D E F G H I J K L M N O six छोड़ा है इन्होंने, ठीक है? अब देखो इधर पे थ्री का गैप है, इधर फोर इधर सिक्स अब ये कोई पैटर्न ही नहीं बना। अगर यहाँ फाइव होता, अगर इस सिक्स की जगह फाइव होता, तब तो पैटर्न बनता, मैं पी के बाद सिक्स प्लस करती राइट बट यहाँ पे क्या है अनइवन पैटर्न है। तो इससे तो बात बनी नहीं तो इसको हम हटा देते हैं। इस तरीके से नहीं कुछ हो रहा है तो इसको रिमूव करते हैं। अब पोजीशन सेकंड तरीका क्या है? पोजीशंस देखो। तो फ़र्स्ट पोजीशन है ए की, फिर फोर्थ है डी की। आई की पोजीशन क्या है? D E F G H चार छोड़ दो, यानी कि फोर के बाद फाइव सिक्स सेवन एट छोड़ के नाइन्थ पोजीशन आ गई। उसके बाद पी की पोजीशन क्या है? आई जे के एल एम एन ओ छः छोड़ दो। तो यानी कि नाइन के बाद six nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen छोड़ के सिक्सटीन्थ पोजीशन है। अब फिर से इन पोजीशंस पे ध्यान दो। मैं बिल्कुल वैसे ही कर रही हूँ जैसे आप लोग सोचोगे, अगर आपको पोजीशंस याद नहीं हो तो ठीक है? तो अब देखो पोजीशंस पे ध्यान दो वन फोर नाइन सिक्सटीन ये पोजीशंस के जो नंबर हैं, ये सब स्क्वायर नंबर है। मुझे देखते ही दिख गया कि ये स्क्वायर नंबर है, ये वन का स्क्वायर ये फ़र्स्ट पोजीशन ये टू का स्क्वायर फिर ये थ्री का स्क्वायर और ये फोर का स्क्वायर तो नेक्स्ट क्या होगा? फाइव का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर क्या होता है? ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन किसकी होती है? वाई की। तो वाई आपका सही जवाब है। तो ये ऑप्शन डी ठीक है? नेक्स्ट देखो D F H I J L dash अब ये क्या हो रहा है? फिर से इनके गैप्स देखते हैं। गैप में क्या मिलता है वो देखते हैं। तो डी है आपका फोर्थ पोजीशन उसके बाद एफ़ है आपका डी ई एफ़ यानी सिक्स्थ पोजीशन ये सिक्स्थ हो गया। एच जो है आपका एट्थ पोजीशन है देन जे आई जो है नाइन्थ जे जो है टेन एल जो है आपका ट्वेल्व अब ये क्या हुआ? अब पैटर्न ध्यान से देखो four six eight nine ten twelve इसमें क्या बन रहा है?
देखो, ना तो ये प्राइम नंबर है, ना किसी के परफेक्ट स्क्वायर्स हैं तो प्राइम नंबर के अलावा आपको कंपोजिट नंबर भी दिए जा सकते हैं, यानी कि प्राइम, इसमें मैं देख पा रही हूँ कि कोई प्राइम नंबर नहीं है, राइट। तो फोर के बीच में जो आया आपका, ध्यान से समझना इसको, फोर के बीच में फाइव आया, ये प्राइम नंबर था, सेवन आना था, ये प्राइम नंबर है। फिर इसके बाद एट और नाइन के बीच में कोई गैप नहीं है क्योंकि कोई प्राइम नंबर नहीं है यहाँ पे। फिर टेन इलेवन नहीं आया, तो बेसिकली इन्होंने सिर्फ प्राइम नंबर को मिस किया है, बाकी ये सारे नंबर लिखे जा रहे हैं, है ना। प्राइम नंबर को इन्होंने नहीं लिखा है। तो fourth position, sixth, eighth, ninth, tenth, ten, twelve के बाद कौन सी पोजीशन आएगी? थर्टीन अगर आएगी तो थर्टीन तो एक प्राइम नंबर है, राइट, तो थर्टीन नहीं आएगी। आएगी कौन सी? फोर्टीन्थ पोजीशन पे जो होता है। और फोर्टीन्थ पोजीशन पे कौन होता है भाई, ये आपको पता होना चाहिए। फोर्टीन्थ पोजीशन पे एन होता है, तो एन जो है आपका सही जवाब है, विच इज़, बच्चों यहाँ मैंने ऑप्शंस थोड़े से गलत लिख दिए हैं, तो ये आप ऑप्शंस किसी और क्वेश्चन के लिख दिए हैं मैंने ऑप्शंस, तो आप थोड़ा सा यहाँ करेक्शन कर लेना, ये ऑप्शंस इस क्वेश्चन के नहीं हैं। तो इसका जो आंसर है वो आपका फोर्टीन्थ पोजीशन पे जो आता है विच इज़ एन, ये है। इसके ऑप्शंस में एन था बट मैंने किसी और क्वेश्चन के ऑप्शंस को यहाँ कॉपी कर दिया है, सो थोड़ा सा ध्यान रखना, करेक्शन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next type of series which is combined two LetterSeries. तो दो लेटर को कंबाइन किया गया और उसकी सीरीज़ बनाई हुई है, तो उस तरह के क्वेश्चंस को आप कैसे सॉल्व करोगे देखते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है A M B N C O D P dash F R. तो इस डैश में क्या आएगा वो आपको बताना है। ए एम देखो क्या है, ए और एम सबसे पहले आपको देखना है इनकी पोजीशंस। यहाँ पे पोजीशन ही देखो पहले, ठीक है। तो ये देखो, ये फर्स्ट पोजीशन है, मैं हम्म, ये फर्स्ट पोजीशन है, फिर बी जो है second position, C third, D fourth, ये नॉर्मल चल रहा है। इसी तरह एम एन, एन आपकी फोर्टीन है, अभी हमने किया था, तो एम जो इससे पहले आ रहा है thirteen, fourteen, fifteen, O P sixteen, right. मुझे क्या दिख रहा है यहाँ पे, ये जो फर्स्ट लेटर है वो तो अपना वन टू थ्री फोर वाली पोजीशन ले रखी है उसने, और जो सेकंड लेटर है उसने थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन यहाँ से स्टार्ट किया हुआ है, ठीक है। तो इसी ऑर्डर में अगर जाएँ तो यहाँ पे फिफ्थ पोजीशन आएगी और यहाँ सेवनटीन्थ पोजीशन आएगी। तो फिफ्थ पोजीशन जो है वो किसकी होती है, डी के बाद आता है ई, और सिक्सटीन यानी पी के बाद जो है आता है क्यू। तो ई क्यू आपका सही आंसर है। इसके बाद देखो ई के बाद एफ भी लिखा हुआ है और आर भी लिखा हुआ है, क्यू के बाद आर आता है, राइट। तो हमारा ऑर्डर एकदम सही है जो हम सोच रहे हैं। तो ई क्यू जो है आपका option number A which is your correct answer, ठीक है। नेक्स्ट देखो A B D E G H dash M N, very easy.
थोड़ा सा बस एक बार पैटर्न देखना है। अच्छा, ये जब भी ये वीडियो देखो तो एक बार पॉज करके खुद से देखना, उसके बाद मेरा आ, मतलब मुझे सुनना, सॉल्यूशन देखना है वीडियो से। आ, उससे होगा क्या, मैं जब बता रही हूँ तो आपको लगेगा ये तो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, लेकिन आ, बताने के बाद आंसर जब पता चल जाता है उसके बाद आसान लगता है। पहले अगर आप करो तो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है क्लिक होने में, ठीक है। जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे ये चीज़ और क्लियर हो जाएगी, जल्दी क्लिक होने लगेगा, स्पीड बढ़ जाएगी। बट इनिशियली अगर स्टार्ट ही किया है ये सब प्रैक्टिस करना तो एक बार आप थोड़ा पॉज करके खुद से करके देखना, देखना आपको ईजी लग रहा है कि नहीं। मेरे बताने पे या किसी के भी बताने पे तो लगता ही है यार, ये वाले क्वेश्चन ईजी लगते ही हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें क्या पैटर्न चल रहा है। आ, यहाँ पे देखो फिर से ए, फिर बी, सी छोड़ दिया, अच्छा बी यहीं साथ में लिख दिया है, चलो ठीक है। आ, फिर सी को छोड़ दिया, डी यहाँ पे है, ई साथ में है, ठीक है। तो ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड, इन सब की पोजीशन लिख देते हैं। ये फोर्थ पोजीशन, ये फिफ्थ, फिर ई एफ छोड़ दिया इन्होंने, फिर ये सेवेंथ पोजीशन, ये एट्थ, अब क्या आएगा, नाइन्थ पोजीशन छोड़ दो, एच के बाद आई छोड़ दो आप, आएगा जे के, ठीक है। फिर एल छोड़ दिया, एम एन आ गया, तो J K is your B part, ये आपका सही जवाब है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number three, A A C E E I G O. अब देखो मैं जैसे ही मैंने पढ़ा ना, मुझे एक थोड़ा सा साउंड आ गया ए ई आई ओ यू का, वॉल्स का। जैसे मैंने पढ़ा A A E C E E I G O, तो ए ई आई ओ यहाँ पे तो मुझे समझ आ गया यू आएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने देख लिया ये सेकंड पोजीशन तो वॉवल्स चल रहा है। और फर्स्ट पोजीशन अब और देखना है, ए के बाद ये फर्स्ट पोजीशन, ये third position, A C D E ये फिफ्थ पोजीशन, ई एफ छोड़ दो, जी ये सेवेंथ पोजीशन है। अब क्या आएगी, नाइन्थ पोजीशन आएगी। तो नाइन्थ पोजीशन किसकी होती है, जी एच आई की होती है, तो यहाँ पे आएगा आई, तो आई और यू इसका सही जवाब है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन आपका सही ऑप्शन है। नेक्स्ट टाइप ऑफ सीरीज़ आती है थ्री LetterSeries. अब तीन लेटर आ जाएंगे। फर्स्ट हमने किया वन LetterSeries, फिर किया second two LetterSeries combined, और अब हम कर रहे हैं थ्री LetterSeries. अब इसमें क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, अगेन आपको फिर पैटर्न देखना है, तो सबकी पहले पोजीशन ज़रूर देखना। तो ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड, ये फोर्थ, ठीक है। फिर ये पोजीशन है आपकी थर्ड, फिर ये फोर्थ, ये एक छोड़ दिया इन्होंने फिर से, और ये सिक्स्थ, ठीक। अब यहाँ जी एच आई को देखते हैं, तो जी एच और जे, सॉरी आई नहीं है, जी की पोजीशन क्या है भाई, जी की पोजीशन है सेवन, एच की है एट और जे की है आपकी टेन। तो एक पोजीशन इन्होंने थर्ड लेटर लिखने से पहले स्किप की है। आई जे एल में भी एक बार देख लेते हैं, कंफर्म हो जाएगा। आई है नाइन, उसके बाद ये जे टेन और एल जो है आपका ट्वेल्व है राइट तो इससे हमें क्या पता चल रहा है भाई? हमें बीच वाली पोजीशन लेनी है। देखो सिक्स के बाद यहाँ पे देखो, कौन सी से स्टार्ट करोगे, कैसे पता चलेगा? ये वन से स्टार्ट हुआ टू थ्री फोर फिर जो मिस किया था, वो वाली पोजीशन से शुरू किया है थ्री से। थ्री फोर सिक्स फिर इन्होंने फाइव मिस किया था तो मुझे यहाँ पे फाइव पोजीशन से स्टार्ट करना है फाइव सिक्स सेवन मिस करना है और एट लिखना है। फिर हमने सेवन मिस किया तो इन्होंने फिर सेवन पोजीशन से स्टार्ट किया। तो आपको पैटर्न समझना है और फिर अपना क्वेश्चन करना है, बहुत ईजी हो जाएगा। तो फिफ्थ सिक्स और एट्थ पोजीशन लिखनी है मुझे। फिफ्थ पोजीशन है आपकी किस चीज़ की? ई की। ई एफ़ जी छोड़ दो आ, और ये हो जाएगा एच ई एफ़ एच कहाँ पे है भाई? E F H A part में। ठीक है, ये आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो। C K Z D L Y dash F N W G O V pause करो, एक बार खुद करने की कोशिश करो। इसमें क्या हो रहा है? पोजीशंस देखेंगे सबसे पहले। चलो सी जो है आपका कौन सी पोजीशन है? सबकी पोजीशंस लिखते हैं। सी जो है वो थर्ड पोजीशन है। के आपका इलेवेंथ पोजीशन है, ये ट्वेंटी सिक्स पोजीशन है। यहाँ से तो मुझे कोई पैटर्न नहीं दिख रहा। नेक्स्ट की पोजीशन लिखते हैं। डी डी की पोजीशन है फोर्थ एल की आपकी पोजीशन है ट्वेल्व और वाई की पोजीशन है आपकी ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट देखो ये वाला एफ़ एफ़ की पोजीशन है आपकी सिक्स एन की पोजीशन है आपकी फोर्टीन और डब्लू की पोजीशन है आपकी ट्वेंटी थ्री। मुझे इतने में ही एक पैटर्न दिख गया है भाई। ये फर्स्ट पोजीशन देखो, ये सी वाली डी वाली और ये सबका पहला पहला लेटर देखो। थ्री फोर सिक्स यानी बीच में आएगा फाइव। इसी तरह सेकेंड लेटर की पोजीशन देखो इलेवन ट्वेल्व यहाँ पे आएगा थर्टीन तो ये है fourteen twenty six twenty twenty five twenty three अब ये जो थर्ड लेटर है वो उसकी पोजीशन डिक्रीज हो रही है। ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी फाइव फिर ट्वेंटी फोर हो जाएगी और ये ट्वेंटी थ्री हो गई। तो five thirteen and twenty four ये पोजीशंस के नाम है, इनके लेटर्स लिख लो आप रिस्पेक्टिव तो फिफ्थ जो है पोजीशन उसमें आता है ई आपका। थर्टीनथ पोजीशन में आपका आता है एम और ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन में आपका आता है एक्स तो ई एम एक्स ये फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब है। ठीक है? बहुत ही इजी है। पोजीशंस एक बार लिख लोगे, याद होंगी तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे ये वाले क्वेश्चंस करना। अब आते हैं next question number three N A B O E C P I E Q O G dash सबकी पोजीशंस लिखते हैं फिर से। ये है फोर्टीन वन टू ओ की पोजीशन है आपकी फिफ्टीन ई की पोजीशन है आपकी फिफ्थ एंड सी की है थ्री, राइट। देखो अब यहाँ कुछ पैटर्न दिख रहा है, अभी तक तो मुझे नहीं दिखा, थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, बट सेंटर वाली पोजीशन में मैं कंफ्यूज हूँ कि ए के बाद ई कैसे आ गया। ठीक है, कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। पी की पोजीशन है आपकी सिक्सटीन, आई की पोजीशन जो है वो है आपकी नाइन और ई की पोजीशन है आपकी five, right. Next Q O G, Q का मतलब आपका पोजीशन है सेवनटीन, ओ की पोजीशन आपकी है फिफ्टीन और जी की पोजीशन है आपकी सेवन। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे कोई पैटर्न दिख रहा है? देखो मुझे समझ आ रहा है ये बी, सी, ई और जी की पोजीशन है, फिर से प्राइम नंबर चल रहे हैं टू थ्री फाइव सेवन, कोई पैटर्न नहीं है कि मतलब ऐसा प्लस वन टू ऐसे कुछ नहीं हो रहा है, ये सीधा प्राइम नंबर्स हैं। तो नेक्स्ट प्राइम नंबर आपका आता है इलेवन, तो ये वाली तो हो जाएगी eleventh position, third, third place की मैं बात कर रही हूँ। अगर मैं इसको देखूँ फर्स्ट पोजीशन को, फोर्टीन के बाद फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, यहाँ आ जाएगा एटीन। ठीक है, अब सेंटर पोजीशन देखो one five nine fifteen, one five nine fifteen, किस हिसाब से बढ़ रहा है थोड़ा सा ध्यान देते हैं। वन के बाद हुआ प्लस फोर, फाइव के बाद हुआ प्लस फोर, ये हुआ प्लस सिक्स। अब यहाँ पे फिर गड़बड़ हो गई, तो देखते हैं और कोई पैटर्न तो नहीं बन रहा है इसमें। अच्छा पैटर्न तो नहीं, पर मुझे दिख रहा है कि मैं कुछ गलत ही सोच रही थी, तो और इजी है, जितना मुश्किल मैंने सोचा उससे आसान है। देखो ध्यान से, ये है ए, ये है ई, फिर आई, फिर ओ, अब ये वॉवल है, कोई पैटर्न नहीं है, बस वॉवल्स हैं पांच, तो यू आएगा सेंटर में। तो एटीन्थ पोजीशन आपको पता होनी चाहिए, एटीन्थ पोजीशन किस चीज़ की होती है, एटीन्थ पोजीशन होती है आपकी आर की, और इलेवेंथ पोजीशन आपकी होती है के की, तो आर यू के रुक इसका सही जवाब है, which is option D. Next question आप लोगों के लिए, इसका आंसर आप लोग निकालो और मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ क्या आंसर आएगा। मैं वेट कर रही हूँ, देखते हैं आपको कितना समझ आया। और यही था, इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। इसके बाद आपको ये, अ, जो है लेटर्स और नंबर्स को कोड करके दिया जाएगा, थोड़ा उल्टा पुल्टा करके या कुछ डी कोड करना होगा आपको, तो वो टाइप के क्वेश्चन करेंगे, वो एक अलग वीडियो होगी, वो अलग टाइप है। सो नेक्स्ट वीडियो में करते हैं उस टॉपिक को कवर। अभी के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।